सोमवार को अरुणावती बांध में तैरते हुए डूबने से जान गंवा चुके युवक दिनेश भेंडे की लाश मंगलवार की सुबह दिग्रस पुलिस की निगरानी में निकाली गई, जिसके बाद दिग्रस के ग्रामीण अस्पताल में पोस्टमार्टम किया गया है। दोपहर बारह बजे के करीब पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को अंतिम संस्कार के लिए संबंधित लाश सौंपी गई। बीते दो दिनों में अरुणावती और नानगव्हाण बांध से तीन लाशें बरामद हुई, जिसके बाद जनता में चर्चा है कि भविष्य में होने वाले हादसों को रोकने के उद्देश्य से संबंधित बांधों पर तैरने वालों को रोकने के लिए पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था पर जोर देने की आवश्यकता है। इसी और दिग्रस पुलिस की मदद से संबंधित बांध प्रशासन को ध्यान देने की जरूरत है। बहरहाल इसके अलावा मंगलवार को दिग्रस कोविड केयर सेंटर से, जहां दिग्रस शहर के तीन लोगों ने पॉजिटिव से निगेटिव में तब्दील होकर घर वापसी की। खास बात तो यह रही कि दिग्रस शहर सहित तहसील के कई गांवों में जारी corona प्रकोप के दौरान बीते दो महीनों में पहली बार 8 सितंबर को इकट्ठा किए गए कुल 25 स्वैब सैंपलों की जांच में भी सभी रिपोर्ट्स निगेटिव आई है, जिसके बाद दिग्रस कोविड केयर के एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 55 हो चुका है। यवतमाल जिले के बहुत से तहसील में जनता कर्फ्यू के तहत बंद का आगाज हो चुका है, जबकि दिग्रस तहसील में फिलहाल बंद को लेकर कोई पुख्ता निर्णय नहीं हुआ। ऐसे में अब नागरिक सहित बाजारों में आवाजाही करने वाले ग्राहकों और दुकानदारों का यह जिम्मा है कि वे स्वयं शारीरिक दूरी के साथ ही मास्क आदि का उपयोग करें और कथित दिशा निर्देशों का सही से पालन करें, ताकि तहसील में corona के बढ़ते आंकड़ों पर नकेल कसी जा सके। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।